दोस्तों देखिए, मैं अक्सर काम के सिलसिले में और मछली पालन का काम आप जानते हैं, बहुत जगह घूमता रहता हूँ और आप सबके प्यार और सपोर्ट से आज हमारी जो टीम है, कोयतुर की जो परिवार है, वो बड़ा होता जा रहा है। पर जहाँ भी जाता हूँ एक कॉमन सा सवाल, सत्तर अस्सी परसेंट लोग मोस्टली सवाल पूछते हैं कि सर सब कुछ करके देख लिया, पूरा थक गया मैं, लेकिन फिर भी मेरी मछली नहीं बढ़ रही, मछलियों का ग्रोथ एकदम हो ही नहीं रहा है। शुरू में बढ़ी, बाद में रुक गई और रुक गई तो रुक गई। तो देखिए, हो सकता है कि लोग अलग-अलग जगह से सीखते हैं और रेगुलर हमारा वीडियो भी देखते हैं, हमें फॉलो भी करते हैं, फिर भी कुछ ना कुछ मिस्टेक तो हो ही जाता होगा, यही जिसकी वजह से आपकी मछलियों का जो ग्रोथ है वो रुक रहा है। तो आज हम लोग ये जानने का प्रयास करते हैं कि ऐसी कौन-कौन सी वजह हो सकती है जिससे आपके तालाब में मछलियों का ग्रोथ जो है नहीं हो रहा है, और या खुद आप ऐसी कुछ गलती तो नहीं कर रहे हो। तो इन सब के बारे में आज हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं। तो स्वागत है आपका, आप सभी का हमारे YouTube channel Koytur fish farming India पे, जहां हम बात करने वाले हैं आज के टॉपिक पे कि मछलियों का ग्रोथ क्यों नहीं हो रहा है या मछलियों का ग्रोथ कैसे करें। तो दोस्तों देखिए, दो तरह की गलती अक्सर मैंने ऑब्जर्व की है जिससे ग्रोथ जो है रुक सकता है। बहुत सारे पैटर्न्स हो सकते हैं, पर मैंने जो ऑब्जर्व किया है मैं उसकी अपने अनुभव की बात बोल रहा हूँ। देखिए, पहला है पानी, या आपका तालाब समझ लीजिए, या जो पोंड का जो सिस्टम आपने बनाया है उसका एक इकोसिस्टम, शायद हम उसे मेंटेन करने में सफल नहीं रहते। और दूसरा मुझे समझ में आया कि कई बार हम लोग अपनी खुद की मिस्टेक्स करते हैं, खुद की गलतियां करते हैं, कुछ ऐसे मिस्टेक्स करते हैं जिसके चलते भी ये होता है। और मज़े की बात यह है कि ये दोनों जो है आपके हाथ में है, यानी कि दूसरा तरीके से बोलूँ तो आपके मछलियों का जो ग्रोथ है वो टोटली आपके हाथ में है। तो चलिए फिलहाल बहरहाल शुरू करते हैं पहले चीज़ से कि ये जो हमारा जो सिस्टम है, पारिस्थितिक तंत्र जिसको बोलते हैं, इकोसिस्टम बोलते हैं, जो तालाब या पानी का इकोसिस्टम है, उसमें हम water quality को कैसे मेंटेन करें। देखिए, आपकी मछलियों का जो रहने का जगह है, उसका जो घर है वो पानी ही है। तो जैसे आप अपने घर को रहने लायक बनाते हैं कि भाई अच्छा सा क्रॉस वेंटिलेशन हो, बड़े से दरवाज़ा हो, लाइट आने के लिए रोशनदान हो, नीचे टाइल्स लगी हो, गर्मी लग रही है तो एसी या कूलर्स या पंखे हो, टॉयलेट हो, लेटरिन बाथरूम हो, तो इस तरीक़ा से आप चीज़ों को डेवलप डिज़ाइन करते हैं कि आपको रहने में काफ़ी आसानी हो। ऐसे ही यदि मछलियों को आप पाल रहे हो तो उनके घर को भी उनके रहने लायक बनाना पड़ेगा। तो ये मेनली जो काम जो स्टार्ट होता है, जैसे हम लोग घर की तालाब, घर के जो नींव खोदते हैं, नींव की तैयारी करते हैं मजबूती के लिए, सेम ऐसे ही है जब आप तालाब की तैयारी करेंगे, तालाब जब खुद करके शुरू करेंगे या कल्चर की स्टार्ट करेंगे, तो वहाँ हमें प्लैंकटन कैसे ग्रो होगा, उसको सही तरीके से समझना होगा और उसको इम्प्लीमेंट करना होगा। अगर आपको साइंटिफिकली तरीके से तालाब बनाना सीखना है तो देखिए वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, शायद आपने देखा ना हो। मैं आई बटन पे लिंक डाल दे रहा हूँ, आप ऊपर आई बटन पे लिंक पे क्लिक कर लीजिए, उस वीडियो को देख के समझ लीजिएगा, फिर आकर के इस वीडियो को भी आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। दूसरा, तालाब बनाने के बाद देखिए उसके जो वाटर पैरामीटर्स हैं, खास करके पीएच की बात करूँ, अमोनिया की बात करूँ, डिजॉल्व ऑक्सीजन, नाइट्रेट, नाइट्राइट, सब जितने सारे पैरामीटर्स हैं इनको करेक्ट करना पड़ेगा आपको, इनको ठीक करना पड़ेगा। ये सब में से यदि कोई एक भी बिगड़ता है तो आप कितने भी फीड डाल लो, मछलियों का स्ट्रेस कम नहीं होगा। और जब मछलियाँ स्ट्रेस में रहेंगी तो खाएंगी और दबा के, पर ग्रोथ नहीं होगी। नाइट्रेट, कई बार नाइट्रेट को साइंटिस्ट जो है ना स्लो पॉइजन कहते हैं। इसे मछलियाँ क्या करती है, जब नीचे चली जाती हैं और ऑक्सीजन का लेवल डाउन पड़ता है तो नाइट्रेट जब बढ़ा रहेगा तो मछलियाँ धीरे से मर जाती हैं, आपको पता भी नहीं चलेगा, मछलियों को भी पता नहीं चलता, ना पेट फूलता है, ना स्वेलिंग होता है, ना कोई चोट का निशान दिखता है, और धीरे से सड़ के फिर ऊपर आती है। और हाँ, ये बात है कि इसमें कोई बल्क में मछली नहीं मरती, दो चार आठ दस ऐसा धीरे धीरे मरती। देखिए ये भी एक ज़बरदस्त टॉपिक है, आप चाहेंगे तो मैं इस पर वीडियो ज़रूर बना सकता हूँ, पर कमेंट्स आता नहीं है तो उतना इंटरेस्ट पैदा नहीं होता कि ज़्यादातर लोगों को उसकी रिक्वायरमेंट शायद नहीं होती है। इसके बाद आता है देखिए जो आपका अनवांटेड माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, कुछ ऐसे बैक्टीरिया हैं जो हमें काफ़ी नुकसान पहुंचाते हैं। तो देखिए हम चाहते हैं कि जो अच्छे बैक्टीरिया हों उनका आपके पानी में डेवलपमेंट अच्छा हो, ग्रोथ अच्छा हो, ताकि मछली और उनके बीच का जो एक इकोसिस्टम बनता है, जैसे मछली का लेटरिन हो गया, उसका वेस्टेज हो गया, उसे डिजॉल्व कर दें और एक प्रोटीन सेल में कन्वर्ट कर दें। पर कुछ रीजन्स ऐसे हैं जिसके चलते जो बैक्टीरिया है, फंगस है, वायरस है, इनका ग्रोथ बेसहारा हो जाता है, जो आपको मछलियों के लिए हानिकारक है। और सिंपल सी बात है, ये मछलियों को बीमार करती हैं और मछलियों का मौत हो जाता है। पहले मछली स्ट्रेस में आती हैं, फिर धीरे धीरे वो बीमार होकर मर जाती हैं। तो मछली की बीमारी के ऊपर देखिए मैंने एक डिटेल पूरा सीरीज बना रखा है, बहुत सारे टॉपिक्स मैंने उसमें कवर किए हैं। आप होम पेज पे जाइए हमारे यूट्यूब चैनल के, लोगों को टच कीजिए, आपको सामने दिख जाएगा। फिर साइड स्क्रॉल करके आप प्लेलिस्ट में चले जाइए, प्लेलिस्ट में Fish disease पर लेकर के एक डिटेल वीडियो, ढेर सारे वीडियो, सोलह सत्रह वीडियो, आप उनको देखिए और देख करके समझिए कि आखिर Fish disease होते क्या हैं, उनको आप कैसे मैनेज कर सकते हैं। यदि इन्फॉर्मेशनल में जाएंगे तो वहाँ भी आपको ढेर सारी जानकारी मिल जाएंगी। तो आप प्लेलिस्ट को एक बार खंगालिए। दोस्तों इसके अलावा एक और चीज़ जो, जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है फीड और दूसरा उसका फीडिंग करने का तरीका। अगर आप सही क्रूड प्रोटीन, फाइबर्स, फैट, ये सब का जो कॉम्बिनेशन बेहतर है वैसे फीड आप मछलियों को नहीं दे रहे हैं तो मछलियाँ सही समय पर ग्रोथ नहीं करेंगी। कई बार हम लोग क्या कर देते हैं, जब मछली बढ़ रही होती है तो फैट का लेवल चार परसेंट, चार परसेंट, पाँच परसेंट, छः परसेंट बनाए रखते हैं। इससे मछली का अंदर चर्बी तो बढ़ जाता है, वजन नहीं गेन होता। मछली दिखती बड़ी है पर वेट नहीं होता, क्योंकि वेट के लिए आपको मांसपेशी बढ़ाना पड़ेगा, प्रोटीन सेल्स बढ़ाने होंगे, उनके प्रोटीन देने होंगे सेल्स बढ़ने के। तो ये भी सबका एक बढ़िया रेशियो होना चाहिए।
नहीं तो क्या होगा, आपका एफसीआर बढ़ता चला जाएगा और आपकी मछली जो है नहीं बढ़ेगी। तो जब भी आप फीड खरीद रहे हैं तो देख लीजिएगा उस कंपनी का रेपुटेशन क्या है, लोगों का उसमें रिव्यू क्या है, तभी जा कर के उस कंपनी का दाना आप खरीदिएगा। मैं अभी किसी कंपनी का नाम लेना नहीं चाहूँगा, क्योंकि मैं यदि नाम लूँगा तो बिना वजह उनका एडवर्टीजमेंट हो जाएगा और किसी की बुराई हो जाएगी, तो वो करना ठीक नहीं है। मार्केट में बंदे रहने के लिए इतना करना पड़ता है। इसके अलावा आप मछलियों को देखिए दिन में कितना बार फीड खिला रहे हैं और मछलियों का साइज़ क्या है, दाने का साइज़ क्या है, इसके ऊपर भी आपकी मछलियों के खाने, उसके ग्रोथ, इन सब में डायरेक्टली इफेक्ट पड़ता है। अगर आप फीडिंग के ऊपर भी एक डिटेल वीडियो चाह रहे हैं तो दोस्तों फटाफट कमेंट बॉक्स में लिख भेजिए, बाद में भूल जाना होता है और थोड़ा सा टॉपिक इंटरेस्टिंग लग रहा है तो यार एक लाइक का बटन दबा दो यार, लाइक के लिए बहुत भूखे रहते हैं, ये कोई करता ही नहीं है, वीडियो देख के निकल जाते हैं। तो हम लोग देखते रहते हैं यार कि इतने लाइक्स इस वीडियो में मिले ताकि हम लोग उसी सीरीज पर और वीडियो बना पाए, थोड़ा मोटिवेशन मिलता है। तो प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इसके बाद जो एक बड़ा कारण है मछलियों की ग्रोथ पे जो खासा इफेक्ट पड़ता है वो है स्टॉकिंग डेंसिटी को लेकर के। हम लोग जब Pondliner पे आए थे तो देखिए कोई गॉडफादर था नहीं कि Pondliner पे कितनी मछलियाँ स्टॉक करनी चाहिए, तो हम लोगों ने जिन जिन मछलियों को फर्स्ट टाइम स्टॉक किया उन सब में हमें असफलता मिली है, क्योंकि हमारा डेंसिटी हमारा सही नहीं था। हमने Biofloc को क्योंकि कॉपी करके ही Pondliner बनाया था, Biofloc की जो कुछ चीज़ें थी उसको उठाया था और तालाब की कुछ चीज़ें थी उसको उठाया था और श्रिम्प फार्मिंग का जो टेक्निक था उसे उठाया था और इन सबको मिक्सर बना करके एक Pondliner सिस्टम लाया था। तो भारत में इसके रिसर्चर्स कम थे, अभी तो लोग काफ़ी अच्छे बहुत सारे लोग कर रहे हैं, तो कर रहे हैं तो उनका सबका अनुभव देखने मिलता है और कोई बड़े साइंटिस्ट इस Pondliner Pisciculture में घुसा नहीं है तो हमें आइडिया नहीं था। तो डेंसिटी को लेकर के खासा मशक्क़त हुआ है, तो आप भी इसमें फंस सकते हैं। अगर एक ही तालाब में देखिए आप फंसे ज़्यादा स्टॉकिंग करेंगे ना तो भले आप इधर दाना कितना खिलाएं, मछलियों को बढ़ने लायक जब स्पेस नहीं मिलेगा ना तो उनका ग्रोथ रुक जाता है, ये हमने महसूस किया है। तो एक बच्चे को कितना जितना आपको स्पेस चाहिए और समय के साथ जब वो बड़ा होता है तो उसको उसकी स्पेस बढ़ता चला जाएगा। तो जो चीज़ मछलियों के देखिए अब ये नॉर्मल इंसानों के साथ भी होता है, वैसे ही सेम मछलियों के साथ भी है। इसके अलावा मछलियों को देखिए मौसम जब बदलता है, अलग-अलग मौसम में अलग-अलग बीमारियां होती हैं और जब वो बीमारी होती हैं तो वो फीड लेना अच्छे से बंद नहीं करते, ऊपर जब सीजनल चेंज होता है तब भी मछलियों पे इफेक्ट पड़ता है। तो देखिए इन छोटी-छोटी बातों को आप यदि ध्यान में रखेंगे और आपका जो टैंक या पॉन्ड का जो इकोलॉजी सिस्टम को बना के रखेंगे तो मुझे नहीं लगता है कि आपको ज़्यादा दिक्कत आने वाली है। अब आते हैं आप क्या गलती करते हैं, उसमें कैसे आप बदलाव कर सकते हैं। खुद हमारे अपने हाथों हाथों में हम लोग जो गलती करते हैं, तो देखिए पहली बात तो किसान क्या है कि किसी ज़माने में ट्रेनिंग लिया है और उसी ट्रेनिंग को देख देख करके ढेर सारे यूट्यूब वीडियो देख देख करके वो सोचता है कि ये कर लिया, वो कर लिया, वो कर लिया। इसमें होता क्या है, छोटे छोटे मेजर जो मिस्टेक्स होते हैं वो किसी ट्रेनिंग में कवर कर पाना पॉसिबल नहीं है। तो लोग क्या करते हैं, सीखना छोड़ देते हैं। उनको लगता है कि सब कुछ आ गया, अब आसानी से मैनेज हो जाएगा, और यही वो गलती कर जाते हैं। तो मछली पालन में देखिए हर दिन कुछ ना कुछ नया हो रहा होता है, ये बात अलग है कि हमें नहीं पता होता है। तो कम से कम महीने दो महीने में छः महीने में किसी एक साइकिल को लेकर, किसी एक चीज़ को लेकर, किसी न किसी से कहीं ना कहीं से सीखनी चाहिए। गवर्नमेंट ढेर सारी ट्रेनिंग प्रोवाइड करती है। जो किसान है, हम जैसे छोटे छोटे किसान, हम लोग भी ट्रेनिंग करते हैं। तो हालांकि हमारी ट्रेनिंग उतनी ऑथराइज नहीं है, गवर्नमेंट का ट्रेनिंग ज़्यादा ऑथराइज है, लेकिन अनुभव वाइज यदि सीखना है तो आप हमसे आकर के सीख सकते हैं। और हम हमारे जैसे ढेर सारे किसान हैं, उनसे भी आप सीख सकते हैं। अब देखो, फ्री में तो कोई सिखाएगा नहीं, थोड़ा सा चार सौ पाँच सौ फीस ले ही लेते हैं, ताकि चीज़ों को बताने के लिए हमने क्या अनुभव किया। तो इसके बात करते हैं, देखिए फीडिंग का जो टाइमिंग है, जैसे सपोज मान के चलिए आज आपने शाम को चार बजे फीड कराया, कल थोड़ा समय नहीं मिला तो कल आपने पाँच छः बजे कर दिया। एक हफ्ते सात आठ दिन बाद पता चला कि यार कि यार चार बजे का समय मैं नहीं, पाँच बजे भी बिजी था, तो रात के आठ बजे आके डाल दिया। अब इस तरीका से जो आप बिहेवियर करते हैं तो इससे क्या है, इससे भी मछली का ग्रोथ रुकता ही रुकता है, क्योंकि मछलियाँ उस समय एक्सपेक्ट कर रही हैं खाना जिस समय उनको नहीं मिलता है, फिर उनको मन से उब जाती है, तो फिर आगे चल करके उनको बाद में मिलता है तो फिर मन नहीं लगता। एग्जाम्पल के तौर पर हमें ही ले लो, सुबह का नाश्ता यदि छः सात आठ बजे का किसी का टाइमिंग है और उसे दिन के ग्यारह बजे नाश्ता दो खाने के टाइम पे, तो शायद नाश्ता उससे मज़ा ना आए, उसे खाने का उस समय आदत रहेगा। सेम मछलियों के ऊपर है। इसके अलावा आपको अगर दिख रहा है कि पानी का सब जो पैरामीटर्स है वो कुछ ना कुछ गड़बड़ है, तो उसको तुरंत ठीक कीजिए। ये मत सोचिए कि यार मैं कल कर लूँ, परसों कर लूँ, नरसों कर लूँ, अरे सोचते हैं बाद में देखेंगे, अभी रहने दो, अभी टाइम है, बिजी है। ये सब चीज़ें बहुत इफेक्ट करती है मछली पालन पे। तो जो चीज़ें जिस समय ठीक करनी है उस समय ही ठीक कीजिएगा। तो ये प्यारा सा जो स्क्रिप्ट अभी आप देख रहे थे, वीडियो देख रहे थे, ये सुदीप्ता दत्ता जी ने लिखा है और कैमरे के पीछे मैं हूँ पुष्पक राठिया। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और वीडियो छोड़ रहे हैं तो पहले सुन लीजिए ध्यान से कि हम लोग एक और नई चीज़ लेकर के आए हैं लाइव Fish पैकिंग को लेकर के। अभी जिंदा मछलियाँ चौबीस घंटों के लिए पाउच पैक हो रही है। हमें इसके लिए डीलर डिस्ट्रीब्यूटर पार्टनर चाहिए मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, बिहार, उत्तर प्रदेश के अलग अलग शहरों पे। तो यदि आप लाइव मछली बेचना चाहते हैं, रोहू कतला मृगल पैक हो रहे हैं, जो कि इंडिया में शायद फर्स्ट टाइम है कि रोहू कतला मृगल अब एक किलो से लेकर पाँच किलो तक पैक होने जा रहे हैं, तो इसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, इसमें आप मुझे संपर्क कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार, नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका वीडियो देखने।